नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका लौगुरू में मैं राग रिशी और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CRPC के अंडर Chapter 3 यानि के Power of Courts के बारे में यानि के अगर हम हिंदी में बात करें तो नियायलो की शक्ति के बारे में हम बात करेंगे जो की कवर होता है Section 26 से लेकर Section 35 तक तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं Power of Courts जैसे कि हमने आप लोगों को बताया कि इस Chapter के अंदर Section 26 से लेकर Section 35 तक कवर होते हैं तो शुरू करते हम सबसे पहले Section 26 से जो की बात करता है Courts by which Offenses are Tribal यानि कि वो कौन-कौन से नियायले हैं वो कौन-कौन से Courts हैं जिनके द्वारा Offenses जिनके द्वारा अपराद जो हैं वो Tribal हैं यानि कि उनको सुना जा सकता है तो दोस्तों इस Section कहता है कि अगर कोई भी Offense Commit किया जाता है Under Indian Penal Code तो वो Offense जो है वो इन Courts के द्वारा Tribal होंगे वो कौन-कौन से Courts हैं वो हम नीचे देख लेते हैं सबसे पहले इसमें बात की गई है The High Code यानि कि जो Offenses अगर Indian Penal Code में किये गए हैं तो वो High Code के द्वारा Tribal होंगे उसके बाद दूसरे नमर पर बात किये है The Court of Session और तीसरे पॉइंट में बता रखा है कि कोई भी Other Court जिसके पास में पावर है उस Offense को Tribal की दोस्तों इसी में एक Provisor भी बता रखा है जो कि हमें पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि अगर कोई भी Offense जो कि IPC के अंडर सेक्शन 376 376A 376B 376C 376D और 376E में कमिट होगा तो उन Offenses का जो Trial होगा वो उन Courts में होगा जिनकी Presiding Officer एक Woman होगी अब बात करते हैं Section 27 यानि कि Jurisdiction in the Case of Juvenize यानि कि अगर कोई Offense जो है एक Juvenile के दुआरा कमिट किया जाता है तो उसका Jurisdiction क्या होगा उसके बारे हैं बताए गया है इस Section के अंदर तो दोस्तो अगर कोई Offense जो कि Life Imprisonment और Death Penalty से कम है किसी ऐसे व्यक्ति के दुआरा किया जाता है जिसकी आयू उस तारिक को जब वे नियाले के समक्ष हाजिर किया गया है पेश किया गया है 16 वर्ष से कम है तो ऐसे Offenses जो ट्राइल किये जाएंगे वो CJM Chief Judicial Magistrate के दुआरा ट्राइल किये जाएंगे जा किसी ऐसे कोट के दुआरा ट्राइल किये जाएंगे Sentences which High Court and Session Judges में पास यानि के वो कौन-कौन से दंड है जो High Court और Session Judge पास कर सकते हैं दोस्तो इस सेक्षन को सुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि हमने CRPC के अंदर Constitution of Criminal Court पर पहले से एक वीडियो बना रखी है तो अगर आप लोगों ने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो आप पहले उस वीडियो को देखे उसके बाद आप इस सेक्षन को continue करें क्योंकि अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप समझ नहीं पाएंगे कि Criminal Courts का Constitution कैसे होता है या उनकी hierarchy क्या है तो चलिए इस section का आप शुरू करते हैं इसमें हमें तीन point यह यह कहें तीन clause पढ़ने है पहला इसमें है कि High Court में Pass any sentence authorized by law यानि कि High Court जो है वो कोई से भी sentence कोई भी dund pass कर सकते हैं जो कि law के दुआरा authorized की गई है बात करें दूसरे point की जिसमें session judge और additional session judge की powers के बारे में या उनकी कि वो कौन-कौन से sentence पास कर सकता है उसके बारे में बताए गया है तो session judge और additional session judge कोई भी sentence पास कर सकते हैं पर that sentence को पास करने के लिए उनको High Court की confirmation लेनी पड़ेगी बात करते हैं तीसरे point की जिसमें बताएगे assistance session judge कौन-कौन से sentence पास कर सकते हैं तो दोस्तो assistance session judge जो है वो कोई भी sentence पास कर सकते हैं जो की law के दुआरा authorized किये गए हैं पर sentence of death, life imprisonment और ऐसी सजा जो की 10 साल से उपर हैं उन सजाओं को assistance session judge जो हैं वो पास नहीं कर सकते हैं यानि के अगर सीधे सब्दों में समझें तो assistance session judge जो है सिर्फ 10 साल तक की सजा जो है वो पास कर सकते हैं अब बात करते हैं अगले section की यानि के section 29 sentences which magistrates में पास यानि के ऐसे sentences ऐसी punishment जो की magistrate के दुआरा पास की जाती है इस section में भी चार clause पढ़ने हैं तो पहले point में बताए गया है chief judicial magistrate की power के बारे में की chief judicial magistrate कौन कौन से sentences पास कर सकते हैं तो दोस्तो chief judicial magistrate जो है वो किसी भी sentence को पास कर सकते हैं जो law द्वारा authorize किये गए हैं पर ऐसी कोई भी सजा पास एक first class magistrate जो है वो ऐसी सजा जो की तीन वर्ष से उपर नहीं होगी वो सजा पास कर सकते हैं और fine जो की 10,000 रुपे तक का हो सकता है या फिर दोनों अगर हम बात करें third point की तो इसमें second class judicial magistrate के बारे में बताए गया है जो की एक साल तक की सजा और जुर्माना जो की 5,000 रुपे तक का हो सकता है या फिर दोनों को पास कर सकते हैं दोस्तों पढ़ते हैं fourth point जो very important point है इस section के माध्यम से क्योंकि इसमें बताए गया है कि chief metropolitan magistrate ऐसी area जो metropolitan area होते हैं महाँ पर metropolitan magistrate और chief metropolitan magistrate होते हैं judicial magistrate और chief judicial magistrate की जगा पर यह हमने बताया है आपको constitution of criminal court की वीडियो में उस वीडियो को देखने के लिए आप उपर आई बटन पर किलिक कर सकते हैं तो दोस्तों इसमें बताया गया है कि जहाँ पर chief judicial magistrate की जगा पर chief metropolitan magistrate होगा तो उनकी पावर भी जैसे कि chief judicial magistrate की है महीं से हम थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे तो इसमें बताया गया है कि जहाँ पर metropolitan magistrate है instead of judicial magistrate तो उनकी पावर first class judicial magistrate जितनी होगी I hope आपको यह section समझ में आगया होगा अब चलते हैं अगले section की तरफ यानि कि section 30 sentence of imprisonment in default of fine यानि कि दोस्तो अगर कोई व्यक्ती fine देने में अक्षम हो जाता है default कर देता है तो उसकी सजा कितनी होगी और कैसे होगी उसके बारे में बताये गया है इस section के अंदर तो चलिए section को पढ़ लेते हैं इस point में basically हमें दो point पढ़ने हैं पहला कि जो magistrate है वो सिर्फ उतनी ही power access कर सकते हैं जितनी की section 29 में define कर रखी है यानि कि section 29 से उससे access punishment जो है वो magistrate नहीं दे सकते हैं और दूसरा point ये है कि अगर पहले से ही imprisonment दे रखी है और fine के default होने पर भी punishment देनी है तो punishment जो है one fourth से जादा नहीं होगी पहले वाली punishment के according आप चलते हैं अगले section की तरफ यानि कि section 31 sentence in cases of conviction of several offenses at one trial यानि कि ऐसा कोई case जहां पर किसी व्यक्ति ने बहुत सारे offenses कर रखे हैं तो उस case में एक साथ जो trial चलवाएंगे या एक साथ जो trial चलता है उसमें sentence जो dund है जो punishment है वो किस तरह दिया जाएगा वो बताएगा इस section में तो चलिए इसे पढ़ लेते हैं तो दोस्तो इसमें पहला point बताएगा है कि जब कोई व्यक्ति जिसने एक से ज़ादा offenses किये गए है तो code के पास power है उस व्यक्ति को उन offenses के लिए एक साथ ट्राइल करने के लिए और साथी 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 समें आगे बताएगा है कि अगर नियायले ने ये order नहीं दिया है उन offenses की जो punishment है वो convict व्यक्ति उन punishment को साथ साथ भोगेगा तो ये माना जाएगा कि वो punishment क्रम से एक के बाद एक प्रारम होगी क्लियर करते हैं आपको एक example से मान लीजे किसी व्यक्ति ने लगातार तीन offense करे जिन में से दो की सजा दो-दो साल है और एक की सजा पांस साल है अगर कोर्ट ने ये order नहीं दिया कि वो तीनों punishment एक सात्थ भोगी जाएगी तो ये माना जाएगा कि तीनों ही अलग अलग भोगी जाएगी यानिके पहले दो साल फिर उसके खतम होने के बाद फिर दो साल फिर खतम होने के बाद पांस साल इसको हम थोड़ा सा और आगे पढ़ेंगे तो इसमें प्रोवाईजों जी रखा है कि किसी भी कंडिशन में जो पनिश्मेंट होगी वो 14 साल के पिरिट से जादा नहीं होगी अब बात करते हैं section 32 की यानि कि mode of conferring power यानि कि शक्तियों जो परदान की जाएगी उसका ढंक क्या होगा उसके बारे में बताएगा इस section में दोस्तों इसमें बताएगा है कि high court या फिर state government व्यक्तियों को विशेष्टिया नाम से या उनके पद के आधार पर या फिर उनके officials के classes के हिसाब से अधेश द्वारा शसक कर सकती है यानि कि दोस्तों इस section में बताएगा है कि high court या state government व्यक्तियों को विशेष्टिया नाम से या उनके position के हिसाब से या फिर उनके officials में classes के हिसाब से अलग-अलग categorize कर सकती है और साथी साथ इसमें बताएगा है कि भी order है वो effect में आएगा तब से जब उस persons के साथ में उसका communication हो जाएगा ऐसा प्रतेक आदेश उस तारिक से प्रभावी होगा जिस तारिक को वे ऐसे सशक किये गए व्यक्ति को सुचित किया जाता है अब बात करते हैं अगले section के यानि के section 33 powers of officers appointed यानि के नियुक्त अधिकारियों की शक्तियां यानि कि अगर किसी particular case के लिए किसी अधिकारी को नियुक्ति किया गया है तो उसके सक्तियां क्या क्या होंगी दोस्तों वैसे तो ये section बहुत ज़्यादा लिखा हुआ है पर हम सिर्फ इसमें एक चीज़ पढ़नी है एक चीज़ समझनी है कि मान लीजिए high court ने या state government ने किसी एक particular person को special officer appoint किया गया है किसी particular काम के लिए तो जब तक high court और state government उसको रोकती नहीं है उस काम करने से तब तक उसकी जो power है वो ऐसे ही मानी जाएगी जिस काम के लिए उसको appoint किया गया था तो वो अपनी सक्तियों का ऐसे ही परियोग करेगा जैसे जिस काम के लिए उसको nuke किया गया था अब बात करते है section 34 withdrawal of powers यानि कि शक्तियों को वापस लेना उसके बारे में बताए गया है इस section में दोस्तों इसमें में दो point पढ़ने है पहला ये कि high court और state government किसी भी समय उन शक्तियों को वापस ले सकती है किसी भी person से या किसी भी subordinate officer से जिसको वो शक्तियां दी गई थी और इसी में दूसरा point बताए गया है कि कोई भी chief judicial magistrate या फिर district magistrate के दूआरा अगर किसी व्यक्ति को शक्तियां दी गई थी तो उस magistrate दूआरा उन शक्तियों को वापस भी लिया जा सकता है जिसके दूआरा बे शक्तियां पुरदान की गई थी अब बात करते हैं आखरी section of this video यानि के section 35 powers of judges and magistrate exercisable by their successor in office यानि के नियाएधिशो और magistrate की सक्तियों को उनके पद उत्तर विर्तियों दूआरा प्रियोग किया जा सकता है दोस्तो इस section में बताया गया है कि इस code के provision के हिसाब से power और duties है किसी judge की या magistrate की वो exercise करवाई या perform करवाई जा सकती है उनके successor in office जो उनके office में उनके पद उत्तर वर्ति है उनके दूआरा तो इसमें बताया गया है कि जहां पर additional और assistance session judge कि succession in office का doubt है कि उनके successor in office कौन है और कौन उनके बाद में उनके कारे को आगे continue करेगा तो इस situation में session judge होंगे वो determine करेंगे कि additional session judge और assistance session judge की जो सकतिय है पावर है उनको कौन continue करेगा आगे मैं इसमें आगे बताया गया है कि जहां पर magistrate और chief judicial magistrate or the district magistrate में कोई doubt है कि उसका successor in office कौन है तो उन magistrate के बहाफ में उनके absence में जो उनका काम संभाल रहा होगा उन magistrate का जो successor in office होगा वो magistrate के लाएगा तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही अपने इस वीडियो की notes का link हमने इस वीडियो की description box में डाल दिया है तो आप चाहें तो इस link पर click करके उनके notes को download भी कर सकते हैं साथ हमने description box में अपने instagram account का link भी डाल दिया अगर आप लोगों ने हमें हमापर अभी follow नहीं किया है तो हमें follow करें हमें comment करें अगर आपको कोई doubt है तो अपनी अगली वीडियो में बात करेंगे maintenance के chapter के बारे में यानि के section 125 के बारे में हमारी वीडियो को like करें, share करें, comment करें और अगर आपने हमारे channel अब तक subscribe नहीं किया है तो subscribe करें, धन्यवाद